पैरिकोज वेन किया होता है वेसिकली हमारे जो लोर लिद्फ हैं उसमें इसमें और अंदर बॉन्स में दो तरह की वेन्स होती हैं पहले तो हमको जानना होता कि आर्ट्री होती है जो हमारे ब्लॉट को सप्लाय करती वेंस जो हुआ हाट को impure मतलब गनदा ब्लॉड वापस ल वो मेन के पास बहुत ही बहतरी नितरह ने ने इन डॉनों के वेंस के इसको कहते है इसको पर्फोरेटर तो यह क्या होता है कि जबीविय रखक्शन होता है या कोई भी हमारे पैर में चोट लेपी है या कोई भी एक बैर को कोई इस्व होते टॉक्सिंस वगरा यह ड्रेन करके नॉर्मल चैनल मतलब सुपर विशल वेन से डीप वेन की तरफ जाके वह हाट में चला जाता है तो वैरिकोस वेन क्या होती है कि यह जो हमारी सूपर विशल वेन से इस बैसिकली डाइलेटेटेड टॉर्चुरस वेन मतलब फूली हुई ट घहरी वेन की वीच में जो कनेक्शन होता है वह किसी इंफेक्शन होने के वाज़ से कहीं वाज़ाती है इसको वेरिकोस वेन कहते हैं लक्षण सबसे पहले एक तो हमको dragging pain होता है मतलब क्योंकि वहां ब्लड नॉर्मली वह एक खड़ा होने जगह नहीं है लेकिन सुझी हुई नसे महां आ जाएंगी तो dragging pain मतलब गिस्ता हो पेन और बहुत अब chronic pain होगा लगातार दर्द होता रहेगा और यह जो वेंस होती है यह नॉर्मली जब हम खड़े होते हैं चलने और फिरने आले काम करते हैं तो बढ़ जाती है और नॉर्मली लेट जाते है तो नेचर मतलब ग्राविटी के थूँ वह सूजन अपने आप कम हो जाती है तो ह इनका काम होता है कि सुबे से लेकि रात तक सिफ खड़े रहना और खड़े रहके सारे काम करने तो यह सारे लोग को ज्यादा होने की चांसे होती है यह लॉंग स्टेंडिंग जो जो यह जो जो भींदिक्कत अलगती है कभी-कभी वह skin blackening या skin discoloration महां से जो टॉकसिंस है म वह क्लीनिग प्रोस्टेस होती है वेंस हमारे क्लीनिग वेंस होते हैं तो वहां टॉक्सिं मतलब ब्लैकेश मतलब पैर में काले-काले दाग हो जाना थोड़े कभी काल पैल में लाल दाग हो जाना एरीदिमा यह सब कलर्स डिसकलरेशन भी एक बहुत कॉमन सिम्टम है दूसी नसे सुझी हुई है जिसके वेसे आसपास अगर अलसर हो गया तो वह हील नहीं करें तो यह कुछ कॉमन लक्षण है इसके और ऐसे अगर आपको लगे तो आपको अपने डॉक्टर से जरूर कंसल करना जो जो यह सुपरफिशल बेंस हैं यह हमारे एक मीडियल साइड आप लें तो प्रकार की सुपरफिशल नसे नॉर्मल एनाटमी में होती है इसके अलावा कई अलग से एक इक्स्ट्रा वें कभी कभी ऑसको जो सकती त्रेडीशनल ऑप्षिन है वह तो है सर्जरी क्योंकि में नस जो है पैर की वो डीप बेन है वो सुपरफिशल बेन नहीं है त तो पूराने जमानों में जो में ट्रीटमेंट होता था उसको कहते थे स्ट्रिपिंग ऑफ द वेन तो वह पूरी नस्ट को हम उपर से लेके नीचे तक जांग से लेके हमारे अंकल्स तक हम पूरी वेन को टेड़ी मेड़ी सूच गई है पूरी नस्ट को हम निकाल देते हैं सो उसको कहते है स्क्रिपिंग ऑफ द वेन लेकिन यह हम सिप नॉर्मली ग्रेट सेफनेस में में ही कर सकते हैं जो दूसरी वेन है वो थोड़ी छोटी होती है और उसको निकालना इतना इसी पॉसिबल नहीं है तो यह स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता था यही अभी तक भी क हां से बंद करते थे तो यह क्योंकि हम इसमें हम सारी सुपर विशल वेन को ट्रीट नहीं कर रहे हैं यह दोनों ऑप्शिंस में चाहे हम पूरी एक ग्रेट सेफनेस वेन निकाल रहे हैं चाहे हम वहां टाके लगा रहे हैं तो इसलिए यह बिमारी बहुत तकलीफ वाली हो तो इसलिए यह बहुत अच्छा बिमारी नहीं मानी जाती थी कि मतलब क्योंकि बार-बार होती रहती थी एक डॉक्टर के बास गए आपने उसको स्रिपिंग कर दी तो यहां से लेकि उपर से पूरी नस निकलती थी तो काफी दर्द होता था मरीज को और सूजन भी होती थ अच्छी कासी चांस होती थी साल दो साल तीन साल पांट साल बार वापस हो जाता है तो अब जो लेटेस टेकनोलोजी है एंडो वीनस लेजर अबलेजिन इस दर मतलब बेस्ट्रीटमेंट विच इस अबलेबल उसमें हम क्या करते हैं पैन की नोग से भी पतला एक फाइबर होता है लेजर फाइबर होता है लेजर एक प्रकार की एनर्जी है यह वो हम जैसे यहां लगाते हैं उससरा फ्रीफीर में हम वह अंदर फाइबर डालके अल्ट्रासांड भी साथ में करते हैं ऑपरेशन के दौरारा व्यक्त हम देख लेती है जा रहा है और उससे सेस्टी भी पता चल जाती है और उसके बाद फिर हम बो रूघव हतंब jako पूरी की नस्वहाइभ हम पूर्य कर निकालते ते गाल की और अच्छे हैं और वापस नहीं होती अगर आपने उसके अलावा भी कुछ नसे होती है जहां पे लेजर फाइबर नहीं पॉच पाता है तो अगर आपने कॉंप्लीट रॉक्ट ने सारी नसे जला दी है उसके कुछ बचे वह फूर्ट जला दिया है तो अल्मोस 99.9% शोर है कि यह बिमारी वापस नहीं आईगी और सबसे अच्छी बात यह है कि पेशेंट सेम डे सेम शाम को या अगले दिन सुबह ही घर जा सकता है क्योंकि पेशेंट को कुछ चीर फाड नहीं हुआ है पेशेंट को को एक मतलब जैसे मान के जलिए एक इंज बिंजेक्शन लगाया को तो पेशेंट को दर्द भी नहीं होता सुजण थोडी बहुत आ सकती है क्योंकि एरिया यह इसा है लेकिन जादा तकलीफ नहीं होती है और कुल दवाईयों के साथ में पेशेंट एक। रोसकी क्योंकि यह हमने वेन्स को जला दिया और वेन्स में वापस भूम आने की चांसिज रहती हैं तो इसके या आप ट्रीटमेंट नहीं भी कर रहे हैं या आप ने सर्जरी भी कराई है तो इसके साथ में एक स्टॉकिंग होती है जो की स्पेशली वेरिकोस वेन के नाम के अलग आ अगर बहुत टाइड हम होजा पहने रहेंगे तो हमाई मसल्स और बाकी चीज़े भी कंप्रेश होंगी जिससे हमको पेन होने लगेगा तो क्लास्टू स्टॉकिंग्स कहते हैं जिसको वेरिकोस में और वो कभी-कभी शुरवाती फेज में बिना और आपको टालना है तो उ अगर सर्जरी हुई है तो उसके बाद भी 3-6 मंच तक यह टॉकिंग्स पहनने के लिए आपके डॉक्टर रिकमेंड करेंगे और लेटे वाक्त और सोते वाक्त और उतार सकते अपनी सब्स्टॉकिंग्स और बस और कोई साफधानी लेने की ज़रूत ही जैसे मैंने बता च झाल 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 झाल